दुनिया के बड़े बाजार में एक बड़ी इकोनॉमी की एंट्री होने वाली है, जिसे हम प्यार एंड रिस्पेक्ट से कहते हैं I N D I A India, हमारा प्यारा भारत। मैं हूं अनिमेश और ऐसा बहुत सारी जगहों पे कहा जा रहा है कि ये एंट्री रशिया को हटा के की जा रही है, जिससे रास्ता खुल रहा है भारत में 30 बिलियन डॉलर्स के आने का। क्या है कहानी, बताता हूं। कहानी की शुरुआत होती है रशिया यूक्रेन की लड़ाई से। रशिया ने यूक्रेन पे हमला कर दिया, दुनिया बौखला गई, रशिया पे सैंक्शंस आ गए, स्विफ्ट पेमेंट सिस्टम से रशिया बाहर हो गया और जेपी मॉर्गन बॉन्ड इंडेक्स से भी रशिया को बाहर कर दिया गया। जैसे ही इस ग्लोबल बॉन्ड इंडेक्स से रशिया बाहर हुआ, वहां पर एक जगह क्रिएट हुई और जगह क्रिएट होते ही तलाश हुई कि इस जगह को कौन भर सकता है, तो नाम आया इंडिया का। इंडिया यानी कि इमर्जिंग मार्केट्स की सबसे बड़ी बॉन्ड मार्केट की कैपेसिटी वाला देश अब दावा ठोक रहा है। लेकिन ये एंट्री ऐसे ही नहीं होती है। जेपी मॉर्गन बॉन्ड इंडेक्स के जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनसे पहले राय शुमारी की जाती है कि भाई इंडिया को इंक्लूड कर लें क्या। तो मॉर्गन स्टैनली का एक सर्वे बताता है कि 60% इन्वेस्टर्स का ऐसा मानना है कि भाई इंडिया को नहीं इंक्लूड करोगे तो किसे इंक्लूड करोगे। कितना डाइवर्सिफाइड मार्केट है, कितना बड़ा बाजार है, कितनी प्रॉस्परिंग इकोनॉमी है, कितना कैश फ्लो है, कितना फॉरेक्स रिजर्व है और वन ट्रिलियन डॉलर का तो डेट मार्केट है इंडिया के पास। इंडिया जगह नहीं बनाएगा तो कौन जगह बनाएगा। तो बहुत जल्द JP Morgan global bond index में 10% के वेटेज के साथ इंडिया की एंट्री हो सकती है और इंडिया में एंट्री हो सकती है फॉरेन इन्वेस्टर्स के 30 बिलियन डॉलर्स की। अब बॉन्ड की इतनी बात चली है तो बता देता हूं बॉन्ड क्या होता है। बॉन्ड सरकार की साख होती है, देश पर भरोसा होता है। अपने बॉन्ड कोई देश जारी करता है और इन्वेस्टर से कहता है कि भाई हम पे पैसे लगाइए, बॉन्ड खरीदिए, हम आपको ढाई तीन चार जो भी परसेंटेज ऑफ बॉन्ड इंटरेस्ट उस वक्त चल रहा होता है पैसे देंगे। और ये बात इन्वेस्टर्स को अच्छी लगती है। जिस देश पे जितना ज़्यादा भरोसा उसके बॉन्ड उतने कम इंटरेस्ट के साथ बाजार में खरीदे जाते हैं। इंडिया के हैशटैग बॉन्ड वाले अच्छे दिन आ रहे हैं।